इंग्लिश लिटरेसी प्रोग्राम क्या है और इसमें शिक्षक अपना प्रमाण पत्र कैसे प्राप्त कर सकते हैं, आइए देखते हैं इसकी पूरी प्रोसेस। अब इसके लिए सबसे पहले तो शिक्षक को आर एस के एम पी की जो वेबसाइट है इसमें अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए किसी भी ब्राउज़र में आपको आर एस के एम पी की जो वेबसाइट है इसे ओपन करना है और इसमें अपने यूनिक आईडी और पासवर्ड जो डेट ऑफ बर्थ है इससे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के उपरांत इसमें ओलंपियाड का एक ऑप्शन आता है जिस पर क्लिक करके शिक्षक अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे हम ओलंपियाड पर क्लिक करेंगे तो एक सब ऑप्शन आएगा इंग्लिश WPC का। अब जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो टीचर रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन आता है। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, जिसमें आपको अपना व्हाट्सएप नंबर फिल करना होगा और सबमिट करना होगा। अब जैसे ही आपने इसमें अपना व्हाट्सएप नंबर फिल करके सबमिट कर दिया, आपका इसमें रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। अब आपको अपने व्हाट्सएप में इससे संबंधित लिंक आएगी। जैसे हम लिंक देखें तो कुछ इस प्रकार से लिंक हमें अपने व्हाट्सएप में प्राप्त होती है, जिसमें कुछ कंटेंट भी दिए जाते हैं। इन कंटेंट्स के आधार पर हम छात्रों को अध्यापन कराते हैं। अब इसके उपरांत हमें एक टेस्ट लिंक भी अपने व्हाट्सएप में प्राप्त होगी, जिसमें हमें टेस्ट देना है। जैसे आप देखें तो W P C certificate test link कुछ इस प्रकार से आपको अपने व्हाट्सएप में प्राप्त हो जाएगी। और यदि व्हाट्सएप में प्राप्त ना हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उक्त सारी जो लिंक है वो आपको मिल जाएगी। आपको सिंपली जो टेस्ट लिंक है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो किसी भी ब्राउज़र में जो टेस्ट लिंक है वो ओपन हो जाएगी। जैसे आप देख सकते हैं certification test of elementary and advance reading level. तो आपको इसमें जो डिटेल दी गई है बहुत ही सावधानी से भरना है। सबसे पहले तो टीचर्स व्हाट्सएप नंबर, अब आपने रजिस्ट्रेशन के समय जो व्हाट्सएप नंबर फिल किया था वो व्हाट्सएप नंबर आप यहाँ पर फिल कर दें और इसके उपरांत आपको अपना यूनिक आईडी इसमें फिल कर देना है। और फिर नेक्स्ट का जो ऑप्शन है सिंपली इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाएंगे, जहां आपसे पूछा जाएगा कि आप किस लेवल कौन-कौन सी क्लास पढ़ाते हैं, टीचिंग ग्रेड जो है second and third class, fourth and fifth class, second to fifth class. तो जो भी ऑप्शन आपके लिए सूटेबल हो वो ऑप्शन आप सेलेक्ट करें और नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। इसके उपरांत टेस्ट के लिए कुछ क्वेश्चन इसमें आ जाएंगे। अब इसमें आप देख सकते हैं क्वेश्चन ए, अब इसमें तीन पार्ट में क्वेश्चन आएंगे, ए, बी और सी। तीनों पार्ट में कुछ अलग-अलग क्वेश्चन रहेंगे। जैसे इसमें आप देख सकते हैं चौदह क्वेश्चन हैं। इसी प्रकार बी पार्ट रहेगा, उसमें कुछ और क्वेश्चन रहेंगे और इसी प्रकार सी पार्ट रहेगा जिसमें अन्य और क्वेश्चन रहेंगे जिन्हें आपको पढ़कर इसमें आंसर देना है। जैसे हम एक एग्जाम्पल के लिए इसमें आंसर देते हैं और सभी आंसर दे देने के उपरांत नेक्स्ट इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं सेकंड पार्ट इसमें आ चुका है क्वेश्चन बी। अब क्वेश्चन बी में आप देखेंगे कि कुछ और क्वेश्चन दिए गए हैं, यहाँ पर बीस क्वेश्चन आप देख सकते हैं। तो इनका भी आपको एक एक करके आंसर देना है और फिर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप सी पार्ट में आ जाएंगे, अंतिम पार्ट है जिसमें आप देखेंगे कि 18 क्वेश्चन दिए गए हैं जिनके आंसर आपको देना है। जैसे हम फटाफट इसमें आंसर देते हैं केवल एग्जाम्पल के लिए, और सभी आंसर दे देने के उपरांत सबमिट इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि व्यू एक्यूरेसी का एक ऑप्शन दिया गया है। इस पर क्लिक करके आप अपने आंसर को चेक कर सकते हैं कि आपने कितने आंसर सही दिए हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं वो सभी आ चुके हैं और जो गलत हैं उसमें क्रॉस बना हुआ है और जो सही आंसर होंगे आप देख सकते हैं कि ग्रीन कलर से बनकर आएगा। जैसे हम देखते हैं कोई सही आंसर इसमें, जैसे आप देखें तो यहाँ पर जो ग्रीन कलर से बना है अर्थात सही आंसर है, बाकी जो रेड से है वो गलत हो चुके हैं हमारे आंसर। अब जब आपके द्वारा जो टेस्ट है इसे सबमिट कर दिया गया, आपके व्हाट्सएप में एक लिंक आएगी जिस पर क्लिक करके आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप दूसरी लिंक के माध्यम से भी अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं जो कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। जैसे कुछ इस प्रकार से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ब्राउज़र में जो लिंक है वो ओपन हो जाएगी, जहां आपको अपना व्हाट्सअप नंबर, जो नंबर आपने इसमें फिल किया है वो नंबर यहां पर टाइप करना होगा और इसके उपरांत गेट सर्टिफिकेट इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका जो सर्टिफिकेट है इसे डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है और आपका जो सर्टिफिकेट है वो इस प्रकार से डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम इंग्लिश लिटरेसी प्रोग्राम के लिए टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, साथ ही जो अपना सर्टिफिकेट है इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये थी इंग्लिश लिटरेसी प्रोग्राम के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।